उत्तर प्रदेश में हो रही पुलिस भरती में आयू सीमा में छूट की मांग कर है अभ्यारतियों को रहत देने वाली खबर सामने आई है इस फैसले से लाखों उमीदवारों को रहत मिलने की उमीद की जा रही है ये चूट सभी वर्गों के अभ्यारतियों को मिलेगी बता देए कि बीते कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों के साथ साथ किसान नेता और बिजेपी के नेता भी आयू सीमा में चूट देने की मांग कर रहे थे जिसके बाद अब सीम योगे दितनात ने प्रमुक्स चीव ग्रह को आयू सीमा में चूट देने के निदेश दिये हैं वहीं सीम योगे दितनात ने अपने सोशल मीरिया प्रेटपॉर्म एक्सपर फैसले की जानकारी देते हुए लिखा यूवाओ के हितों एब उनके उज्वल भविश के लिए आपकी सरकार पूरी तरह प्रतिबद है इसी क्रम में यूपी पुलिस में आरक्षी नागरेक पुलिस के पद पर भरती हेतु जारी प्रक्रिया में सभी वर्गों के अभ्यार्थियों के लिए उच्चितम आयू सीमा में तीन बर्ष की छूट देने का निन्य लिया गया है वहीं यूपी पुलिस कॉंस्टेबल भरती के लिए आवेदन बुद्वा 27 दिसंबर से आयो के अधिकारिक वेबसाइट यूपीपी बीपी डॉट जी ओवी डॉट इन पर शुरू हो जाएंगी कुल 6,244 पदो पर भरती की जाने है ओनलाइन आवेदन की अंतिम डेट की बात करें तो वो 16 जन्वरी 2024 है फीज जमा करने और आवेदन में संसोधन की अंतिम तिथी 18 जन्वरी 2024 तै की गई है स्रियम योगी के इस नए फैसले का फाइदा लाखो अभ्यार्थियों को होगा पुलिस भरती का जल्द ही संसोधित विज्यापन भी जारी किया जाएगा दरसल अभी पुरुषों के लिए आयू सीमा 18-22 साल और महिला के लिए 18-25 साल निर्धारित की गई थी अब 3 साल की छुट मिलने से 25 वर्ष तक की आयू के पुरुष आवेदन कर सकेंगे तो इस ख़बर पर आपकी क्या राए हैं आप हमारे साथ जरूर शेयर करें ऐसी अपडेट्स के लिए आप देखते लिए जन भावना टाइम्स नमस्का